सब्सक्राइब कीजिए एडमिशन इन्फॉर्मेशन को और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एडमिशन इन्फॉर्मेशन में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे D P S R U DPSRU में जो फोर्थ राउंड की काउंसलिंग हो रही है उसका शेड्यूल क्या है और इसमें अभी भी कितनी सारे सीटें खाली हैं, तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो fourth round online counselling schedule 2021। जब हम इसको ओपन करेंगे इस पीडीएफ को तो वहाँ पे प्रॉपर तरीके से दिखा रखा है शेड्यूल क्या होने वाला है, कितने से कितने रैंक के बच्चों को अपना वहाँ पे जा करके और काउंसलिंग करवाना है, अर्थात ऑनलाइन काउंसलिंग करवाना है। तो सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे और सीट भी कितने खाली हैं वो भी हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों आप लोग यहाँ देख सकते हो the fourth the fourth round online counselling for UG courses will be held on twenty eight December. अब देखो ट्वेंटी एट दिसंबर को ये होगा। अब इसमें होता क्या है ना, ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन यहाँ पे देखो ऑनलाइन रिपोर्टिंग दे रखी है। तो आज देखो, आज जो आपका डेट है, आज जो है आपका डेट है ट्वेंटी एट दिसंबर है। तो आज और कल यानी कि दो दिन में आप लोग ऑनलाइन रिपोर्टिंग कर सकते हो। अगर आपका मेरिट, अगर आप दिल्ली जनरल थे हो तो इस दो हज़ार से एक से लेकर दो हज़ार एक इक्कीस से सोलह तक होना चाहिए। दिल्ली ओबीसी के कैंडिडेट हो तो चार सौ एक से लेकर चार सौ अंठानवे तक होना चाहिए। Delhi S C S T candidate हो दो सौ छियासी से लेकर तीन सौ अड़सठ तक होना चाहिए। नॉन दिल्ली जनरल के हो तो छः सौ एक से बारह सौ, non Delhi S C S T के हो तो एक सौ इक्कीस से लेकर एक सौ छियासी तक। और अगर आप यहाँ पे देख सकते हो डिफेंस के हो और ई डब्ल्यू एस कोटा को दिल्ली और नॉन दिल्ली के, तो इस रैंक तक आपको जो है रिपोर्टिंग करना है ऑनलाइन। अब देखो क्या होता है, <laughs> हालांकि मैंने भी यहाँ पे एडमिशन ले रखा है, ठीक है, तो मुझे इस यहाँ के बारे में पता है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। मेरे यहाँ पे फार्मेसी में एडमिशन हुआ है, ठीक है, और मेरा एडमिशन जो है होने में पूरे पूरे बीस दिन लग गए थे। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखें क्योंकि आपको इस चीज़ में पता चलेगा कि कैसे और एडमिशन प्रोसीजर क्या है। बहुत बार ये होता होता है यूनिवर्सिटी से कोई कांटेक्ट नहीं हो पाता है, यूनिवर्सिटी जो काउंसलिंग करवा के बैठ जाती है ऐसे ही, कोई कांटेक्ट नहीं, कोई कन्फर्मेशन नहीं। तो आप लोग देख लो कैसे एडमिशन आपको करवाना है। तो देखो जैसे आप लोग ऑनलाइन रिपोर्टिंग कर लोगे ना, तो जिसका मेरिट नंबर पहले रहेगा, ठीक है, उसको तो आशा हम करते हैं कि चार से पाँच दिन में बुला लिया जाएगा। मतलब वहाँ पे फ़ोन आएगा एक कि हाँ आप लोग एडमिशन लेना चाहते हो या नहीं इस कोर्स में, तो जो है बता देंगे उस चीज़ को। अगर आप लोग हाँ बोलोगे तो सीट लॉक हो जाएगा और सीट लॉक होने के एक सप्ताह बाद या चार पाँच दिन बाद आपको लिंक एक प्रोवाइड किया जाएगा आ, उसका फीस सबमिट करने के लिए, ठीक है। तो और ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देखो यहाँ पे दे रखा है और ऑनलाइन फीस सबमिशन देखो ऐसा नहीं होता, यहाँ पे इन्होंने बस ऐसे दे रखा है, पहले जो है फीस सबमिशन होगा उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, यही होता है प्रक्रिया यहाँ का। और इन्होंने पता नहीं यहाँ पे कैसे क्यों ऐसे मेंशन कर रखा है। तो आप जो भी प्रक्रिया होगी, आप जो को है यूनिवर्सिटी खुद ही कॉन्टैक्ट करेगी मेल के थ्रू या कॉल के थ्रू, वहाँ के IT lab से फ़ोन आ सकता है आपको, ठीक है, तो यूनिवर्सिटी आपको ऐसे ही कॉन्टैक्ट करेगी। तो ये तो है क्या यार इन्फॉर्मेशन का। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि कितना सारा सीट अभी भी वैकेंट है। तो अगर हम सीट की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होगे, एक मिनट दोस्तों, देखो यहाँ पे देख पा रहे होगे बी एम एल टी में जो है दिल्ली जनरल के लिए एक भी सीट नहीं है। ओबीसी के लिए तीन सीट अभी भी अवेलेबल है। नॉन दिल्ली जनरल के लिए पाँच सीट है, नॉन दिल्ली एससी के लिए एक सीट है और दिल्ली ईडब्ल्यूएस के लिए दो सीट है और नॉन दिल्ली ईडब्ल्यूएस के लिए एक सीट है और डिफेंस के लिए एक सीट है। अब देख रहे हो आप लोग ना, बीएमएलटी में इतनी सारी सीट अभी भी अवेलेबल हैं यूनिवर्सिटी में। बात करें हम डीएमएलटी की, तो डीएमएलटी के में दिल्ली जनरल के लिए आठ सीट है अभी भी, ओबीसी के लिए तेरह सीट अवेलेबल है, दिल्ली एससी कैंडिडेट के लिए तीन सीट अभी भी है, नॉन दिल्ली के लिए सात सीट है और नॉन दिल्ली एससी के लिए एक सीट है, नॉन दिल्ली एससी एसटी के लिए यहाँ पे देख रहे हैं आपको इतनी सारी सीट अभी भी अवेलेबल है। आप लोग देख लो, पढ़ लो यहाँ पे, क्योंकि ज़्यादा मैं बता नहीं सकता आपको, ठीक है। यहाँ पे स्क्रीन पे देखो रहा, देख ही रहे होगे आप लोग, तो बोलने से अच्छा आप लोग देख ही लो। अब बात करेंगे हम आयुर्वेदा की, तो आयुर्वेदा में पाँच सीट है, क्योंकि मैं जब वहाँ पे एडमिशन लेने गया था तो आयुर्वेदा और बीबीए कम्युनिटी हेल्थ केयर में बहुत सारी सीटें अवेलेबल थी। तो यहाँ पे भी आप लोग देख सकते होगे कि यहाँ पे सीट बहुत सारे अवेलेबल हैं अभी भी। तो आप लोग जिस भी कोर्स के लिए इंटरेस्टेड हो, ठीक है, तो आप जा कर के वहाँ एडमिशन कराओ। और आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, ये जो कोर्स है ना बीबीए हेल्थ केयर और बी पी एच आयुर्वेदा, ठीक है, तो ये जो है इसी साल अभी इंक्लूड हुआ है Dipsar में, ठीक है। तो ये दोनों कोर्स अभी नए आए हुए हैं, इसलिए शायद लोगों को पता नहीं है। हालांकि दोनों कोर्स अपने आप में बहुत ही अच्छे हैं, लोगों को पता नहीं है, तो इसलिए अभी तक जो है सीट अभी तक इतनी खाली है, क्योंकि आप लोग जानते ही हो कि dpsru का कितना अच्छा रैंक रहा है एन आई आर एफ में भी, तो वहाँ पे एडमिशन लेना जायज़ हो जाता है, मतलब लोग वहाँ पे एडमिशन लेते हैं, प्रीफर करते हैं कि हमारा एडमिशन वहाँ पे हो, क्योंकि मैं भी कर रहा था प्रीफर मेरा वहाँ पे एडमिशन हो, तो मुझे वहाँ पे एडमिशन मिल गया था। अब मैं आपको थोड़े बहुत की पॉइंट्स बना, बताना चाहता हूँ, अपने एक्सपीरियंस शेयर करता, करना चाहता हूँ। देखो आप लोग जैसे ही ऑनलाइन काउंसलिंग करवा दोगे उसके बाद से आपके पास लिंक आएगा, ठीक है। पहले तो फ़ोन आएगा, अगर आप लोग कंफर्म करना चाहते हो अपना, तो उसके बाद आपको एडमिशन का लिंक आ जाएगा। अब जैसे ही लिंक आ जाएगा तो लिंक आपको फीस पे करना है, पे करने के बाद आपको जो रिसिप्ट मिलेगा उसके स्क्रीनशॉट ले लेना है और उसके बाद से आपको कॉल करके पूछ लेना है कि आपको फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कब बुलाया जाएगा। अब फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जब बुलाया जाएगा कि आपको यूनिवर्सिटी में जाना पड़ेगा, ठीक है, आपको फिजिकली वहाँ प्रेजेंट होना पड़ेगा सारे डॉक्यूमेंट लेकर के, ये प्रोसीजर है वहाँ पे एडमिशन लेने का। तो ये इन्फॉर्मेशन है यार। बाकी आपको कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो मुझसे, या तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे आप मुझसे जुड़ के भी पूछ सकते हो, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो, ठीक है। अब तक के लिए यार एक ये इन्फॉर्मेशन है, बाकी जैसे कोई अदर इन्फॉर्मेशन होगा dpsru या Dipsar से रिलेटेड, कोई फार्मेसी, बीबीए या बी फार्मा आयुर्वेदा, जो भी इन्फॉर्मेशन होगा मैं अपने वीडियो के थ्रू आप तक पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। इन फर्दर मैं ऐसे ही अपडेट लाता रहता हूं। तो मिलते हैं हम ऐसे ही अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and keep exploring yourself. धन्यवाद।